घूमना है, एंटी क्लॉकवाइज घूमना है। घड़ी हमारी कैसे घूमती है, इस साइड से घूमती है। घड़ी हमारी देखिए इस साइड से घूमती है, लेकिन हमें उसके उल्टा घूमना है। तो ये जो यहाँ पॉइंट है यहीं से हमें उल्टा घूमना है। तो ये देखिए यहाँ से आप काउंटिंग स्टार्ट करेंगे, यहाँ से इधर जाएंगे और यहाँ से ऊपर जाएंगे, ऊपर जाने के बाद फिर यहाँ जाएंगे। तो ये सारी लाइन आपको पता चल जाएगी। ये देखिए इसमें क्या होगा बी जी आई सी में, ये देखिए ये I O Q S X Z, ये वर्ड को क्या किया जाएगा, इसमें यूज नहीं किया जाएगा। क्या हो रहा आर है, तो ये देखिए क्यू भी यहाँ पे लिखा हुआ है और क्यू भी यूज नहीं हुआ है। ये अल्फ़ाबेट में काउंटिंग होगी क्योंकि यहाँ पे सी लिख रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है थ्री लिख रहा है, यहाँ पे देखिए ए लिख रहा है, यहाँ पे वन लिख रहा है। तो ये क्या होगी अल्फ़ाबेट में काउंटिंग छब्बीस उन्नीस सत्ताईस छत्तीस। तो ये जो लिखे हुए हैं यहाँ पे डायरेक्ट, ये क्या हो रही है नंबरिंग काउंटिंग हो रही है और ये हमारी हो रही है अल्फ़ाबेट काउंट। हाय फ्रेंड, आज हम बात करेंगे आईसी की काउंटिंग के बारे में, जो हमारे मदरबोर्ड के सर्किट में यूज होने वाली जो भी आज तक आईसी यूज हुई है उसको काउंट कैसे किया जाता है और उसको काउंटिंग का तरीका क्या है, उसी के बारे में हम जानेंगे। तो हमारे मदरबोर्ड के सर्किट में हमारी दो टाइप की आईसी लगी हुई होती है। एक हमारी होती है पीजीए आईसी और दूसरी हमारी होती है बीजीए आईसी, और एक और भी होती है ऐसी एल जी ए आईसी, वो लेग वाली आईसी होती है और उसको ऊपर से सोल्डिंग किया जाता है, लेकिन वो हमारे मदरबोर्ड के सर्किट में अब यूज नहीं किया जाता, इसीलिए मैंने उसको नहीं बनाया है। ये जो दो आईसी आपको दिख रहे हैं पीजीआईसी और बीजीआईसी, यही दो यूज होता है आज के मदरबोर्ड के सर्किट में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीजीआईसी के बारे में। तो कोई भी आईसी की जो पिन होती है अगर उसको काउंटिंग करना है तो सबसे पहले उसकी आप आईसी के नोज पॉइंट को नोट करेंगे कि सबसे पहले ये देखिए यहाँ पर एक पॉइंट है, यहीं पर से हमारी क्या होगी गिनती स्टार्ट होगी। तो सबसे पहले इस पॉइंट को हम नोटिस करेंगे। ये देखिए, तो ये देखिए मेरे पास जो सर्किट का यहाँ पे देखिए पॉइंट बना हुआ है आईसी का। तो ये देखिए यहाँ पर आईसी है और यहाँ देखिए इसकी जस्ट इसकी नीचे वाली से हमारी लाइन स्टार्ट होती है। ये देखिए हमारी एक नंबर है और दूसरी हमारी दो नंबर है और ये देखिए हमारी तीसरी है, ये चौथी है, ये पाँचवीं है और ये छठी लाइन है। तो ये क्या होता है, ये एंटी क्लॉकवाइज होता है। आपको कभी-कभी याद नहीं रहता है कि इधर से घूमना है या फिर यहाँ से काउंटिंग करना है या इस साइड से काउंटिंग करना है। तो इसके लिए मैं आपको अच्छी तरीक़ा समझा दे रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में अच्छी तरीक़ा से काउंटिंग आप याद रख सकें। तो सबसे पहले आपको दिमाग में ये नोट करना है कि हमारी जो घड़ी होती है, हमारी घड़ी किस साइड से घूमती है। तो ये देखिए बारह हो गया, फिर एक हो गया, ये दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया और यहाँ छः हो गया। तो हमारी घड़ी क्या होती है, ये क्लॉकवाइज में घूमती है इस साइड से। तो हमें क्या करना है, इसकी उल्टी साइड से घुमाना है, एंटी क्लॉक हमें यहाँ से काउंटिंग करना है इस आईसी को। तो ये देखिए हमारी जो आईसी है, यहाँ से हम कभी भी एंटी क्लॉक वाइज काउंटिंग करेंगे तो ये देखिए हमारी ये जो पॉइंट है यहाँ से जब हम एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग करेंगे तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः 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 मतलब यहाँ पे हुआ। और यहाँ देखिए यहाँ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, फिर इधर से देखिए उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस। तो ये देखिए हमारी जो पी जी आई सी की जो काउंटिंग होती है वो इस साइड से यहाँ से ले करके इस साइड को घूमना है। ये नहीं कि यहाँ से लेके इस साइड उल्टा नहीं घूमना है, एंटी क्लॉकवाइज घूमना है। घड़ी हमारी कैसे घूमती है, इस साइड से घूमती है। घड़ी हमारी देखिए इस साइड से घूमती है, लेकिन हमें उसके उल्टा घूमना है। तो ये जो यहाँ पॉइंट है यहीं से हमें उल्टा घूमना है। तो ये देखिए यहाँ से आप काउंटिंग स्टार्ट करेंगे, यहाँ से इधर जाएंगे और यहाँ से ऊपर जाएंगे, ऊपर जाने के बाद फिर यहाँ जाएंगे। तो ये सारी लाइन आपको पता चल जाएगी। और नहीं तो आप किसी किसी आईसी में अगर एक साइड की अगर पिन को काउंटिंग कर लेते हैं तो आप चारों साइड की आराम से काउंटिंग कर लेंगे। जैसे में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन है इधर, तो ये देखिए चार साइड में होगा छः छः, तो छः छः चौक चौबीस, तो इसका मतलब ये क्या है, चौबीस बॉल की आईसी है। और बीच में ये देखिए थर्मल पैड दिया हुआ रहता है, जो आप यहाँ देख सकते हैं, इस तरीके का होता है। अब हम बात करते हैं बी जी ए आई सी के बारे में कि बी जी ए आई सी हमारी काउंटिंग कैसे की जाती है। तो बी जी ए आई सी हमारी दो टाइप से काउंटिंग होती है, एक होती है नंबरिंग काउंटिंग, एक होती है हमारी अल्फ़ाबेट काउंटिंग। तो अभी हम पहले अल्फ़ाबेट काउंटिंग के बारे में पहले समझ लेते हैं, उसके बाद हम नंबरिंग आईसी जो नंबरिंग के हिसाब से मतलब काउंटिंग होता है उसको हम भी समझेंगे अच्छी तरीक़ा से। तो ये देखिए अल्फ़ाबेट जो ऐसी रहता है, अगर आप स्कीमेटिक में देखे होंगे कभी भी, तो ए वन पे इसकी इनपुट हो रही है, सी फाइव पे इसकी आउटपुट हो रही है, बी थ्री पे इसकी सीरियल डाटा और सी टू पे मान लीजिए इसकी क्लॉक जा रही है। ऐसे करके आपने देखा होगा स्कीमेटिक में। और इसके बाद मैं स्कीमेटिक में भी आपको दिखाऊंगा अच्छी तरीक़ा से कि हाँ इसकी कैसे कैसे लाइन इसकी आउटपुट होती है और कौन सी बॉल पे जा रही है। तो ये देखिए इसमें क्या होगा बी जी ए आई सी में, ये देखिए ये आई ओ क्यू एस एक्स जेड ये वर्ड को क्या किया जाएगा, इसमें यूज नहीं किया जाएगा। और ये एक साइड देखिए हमारी ए बी सी डी लिखी हुई होती है, A B C D E, और दूसरी साइड हमारी काउंटिंग जैसे होता है वैसा लिखा हुआ होता है एक दो तीन चार पाँच। तो इस साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पे काउंटिंग रहेगा, इस साइड से हमारी ए बी सी डी होगी। तो अगर मान लीजिए कि इसकी ए वन वाली नंबर की बॉल को काउंटिंग करना है तो कैसे लिखेंगे, तो इसके बगल में खाली एक लगा देंगे। ये देखिए जहाँ जहाँ पे जो जो नंबर लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कि ए है यहाँ पे, तो ए यहाँ लिख दिए और यहाँ वन है तो उसके बगल में खाली वन लिख देना, तो इसका कौन सा बॉल हो जाएगा, ए वन की लाइन। जैसे मैं समझ सकता है अच्छी तरीके से। तो ये देखिए हमारे सी फोर यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये देखिए, ये देखिए सी फोर जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ए बी सी, सी से यहाँ पर लेके गए हैं और यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिए सी, और यहाँ पर क्या है देखिए फोर है, तो इसके बगल में लिख दिए फोर, तो ये हो गया क्या, सी फोर वाली ये बॉल हो गई है। वैसे ही आप यहाँ देखें तो देखिए डी लिखा हुआ है, तो डी लिखा हुआ है यहाँ पे, और ये दो नंबर पे लिखा हुआ है, तो ये डी टू वाली बॉल हो गई है यहाँ पे। और देखिए वैसे ही यहाँ भी लिखा हुआ है ई, ई यहाँ पे ई सेक्शन में जा रहा है, और ये देखिए यहाँ फाइव पे जा रहा है, तो ये देखिए हमारी क्या हो गई, ई फाइव हो गई, ई फाइव की बॉल हो गई यहाँ पे। तो ऐसी को आप इस तरीके से काउंटिंग कर सकते हैं। जो हमारी जो अल्फ़ाबेट ऐसी होती है उसको आप इस तरीके से काउंटिंग कर सकते हैं, और इसके स्कीमेटिक में देख के आपको पता चलेगा कि अल्फ़ाबेट से काउंटिंग होगा या फिर ये नंबरिंग काउंटिंग होगा। ये आप ऐसे नहीं देख सकते। अभी मैं आपको स्कीमेटिक में भी दिखाऊंगा कि हाँ कौन से अल्फ़ाबेट को कैसे कैसे रहता है और जो नंबरिंग काउंटिंग होता है वो कैसे रहता है। अब देखते हैं हम और जो अल्फ़ाबेट ऐसी होते हैं उसमें कई बार ऐसे होते हैं कि देखिए यहाँ पे कुछ कुछ क्या होता है, यहाँ पे देखिए बॉल नहीं दिए गए हैं, यहाँ पे देखिए जगह खाली है, यहाँ पे कितने लंबा इतना से इतना दूर तक क्या है बॉल नहीं दिया गया है, यहाँ पर क्या हो रहा है जगह खाली है। तो इस आईसी को हम कैसे काउंटिंग करेंगे, देखे होंगे आप कभी भी, तो आईसी के बीच में देखिए यहाँ पे गैप है, यहाँ पे गैप है और यहाँ पे भी गैप है। तो इस आईसी को हम कैसे काउंटिंग करेंगे, अगर वो अल्फ़ाबेट आईसी में अगर काउंटिंग हो रहा है तो देखिए ए सीरीज में मान लीजिए कि ए थ्री वाली बॉल को हमको काउंटिंग करना है, तो देखिए अल्फ़ाबेट में क्या होगा, ये जो यहाँ खाली है वो भी क्या होगा इसमें जुड़ेगा। तो ये देखिए ए हो गया और ये देखिए वन हो गया, तो ए वन वाली बॉल हो गई और ये ए हो गया, यहाँ पे देखिए दो हो गया, तो यहाँ पे क्या हो गया ए टू वाली यहाँ पे बॉल है और यहाँ ए थ्री वाली बॉल है। तो इसको इसमें ले करके चलना है। अगर यहाँ पे खाली रहा, अगर अल्फ़ाबेट से काउंटिंग हो रहा है तो क्या होगा, यहाँ पर इसको ले करके चलना है। अगर ये नंबरिंग काउंटिंग रहेगी तो इसको छोड़ा जाएगा। नंबरिंग काउंटिंग के बारे में समझेंगे तो हम आपको आगे बताएंगे। तो ये अल्फ़ाबेट में क्या होता है, इसको काउंटिंग गिना जाता है इसको भी साथ में। वैसा ही आप यहाँ देखेंगे तो आप देखिए सी फोर वाली जो लाइन है, आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गायब है, यहाँ पे बॉल नहीं दिया गया है। देखते हैं पावर आईसी में बहुत सारे में देखते हैं कहीं कहीं पे देखिए यहाँ यहाँ बॉल नहीं दिया गया है, यहाँ भी बॉल नहीं है, यहाँ पे देखिए खाली दिया गया है। तो यहाँ पर कभी जो काउंटिंग होगा वो गिने गिनाए होगा, उसमें गिनती किया जाएगा, तब आप उसको मतलब काउंटिंग सही से कर सकते हैं। अगर इसको मान लीजिए कि ये खाली है, इसको आप छोड़ दिए तो क्या होगा, काउंटिंग गड़बड़ा जाएगी और आपसे फ़ोन बढ़िया से रिपेयर नहीं हो पाएगा और जंपर मारने का कहीं और और जंपर मारा जाएगा कहीं और, तो आपको ही परेशानी होगा। इसलिए आप काउंटिंग को अच्छी तरीक़ा से समझ लें, उसके बाद आप काम करें।
तो ये देखिए हमारी सी फोर की जो बॉल है, ये देखिए इसको कैसे काउंटिंग करना था। देखिए ये हो गया सी वन और ये हो गई सी टू और यहाँ देखिए खाली है तो यहाँ पे क्या होगी सी थ्री और यहाँ पे होगी सी फोर। तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे, काउंटिंग करके चलेंगे, मतलब इसको भी जोड़ के चलना है आगे। ये नहीं कि ये खाली है तो इसको छोड़ दिए, छोड़ना नहीं है अगर अल्फ़ाबेट में काउंटिंग रहा तो। और देखिए हमारी जो डी में है, अब ऐसा ही इसकी डी वन है और इसकी डी टू है, और वैसा ही इसकी देखिए ई फाइव में भी दिया हुआ है। तो ई फाइव में देखिए ई है, ई वन, ई टू, यहाँ पे देखिए खाली है, लेकिन ये इसके माध्यम से इसको जोड़ा जाएगा कि ई टू है, इसको भी काउंट किया जाता है। और ये देखिए हमारी ई थ्री, ई फोर और ई फाइव नंबर बॉल है ये। ये तो हो गई अल्फ़ाबेट काउंटिंग में। और एक बात मैं और बता दे रहा हूँ, ताकि इसमें जितना भी लंबा ऐसी हो जाए वैसा ही इसका सीरियल नंबर क्या होगा, बढ़ते जाएगा नीचे। जैसे मैं अगर इधर लंबा होगा तो इधर आपकी पाँच के जगह छः सात आठ नौ दस ग्यारह लंबा चलते चल जाएगा। और फिर देखिए अगर ये साइड अगर लंबी होगी ऐसी तो क्या होगा, इस साइड आपकी E F G H I I देखिए यहाँ पे यूज नहीं किया जाता है, ओ भी यूज नहीं किया जाता है, क्यू भी नहीं यूज किया जाता है, और एस एक्स और जेड ये छः लेटर जो है इसमें इस वर्ड में क्या होता है, यूज नहीं किया जाता है। ए बी सी डी का जो छः लेटर है इसमें यूज नहीं किया जाता है, ये आप ध्यान में रखें। इस, इस अगर A B C D G H I आ गया तो आई को नहीं लिखना है, जे लिखना है। फिर देखिए के लिखना है, फिर के जे के L M N O O O भी यहाँ पे देखिए नहीं लिखाएगा। फिर पी पी लिखना है, फिर क्यू नहीं लिखना है। तो जो जो यहाँ पे जो लेटर दिए गए हैं I O Q S X Z, ये लेटर को क्या होगा, ये यूज नहीं होगा ये नंबरिंग काउंटिंग में। नंबरिंग काउंटिंग में नहीं, सॉरी, ये अल्फ़ाबेट काउंटिंग में। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी नंबरिंग काउंटिंग के बारे में कि नंबरिंग काउंटिंग हमारी कैसे होती है। तो ये देखिए नंबरिंग काउंटिंग में कुछ नहीं है, नंबरिंग काउंटिंग में भी आसान है। ये देखिए हमारी जो आईसी होती है नंबरिंग काउंटिंग करने के लिए, तो ये देखिए हमारी जो बॉल है इसको नंबरिंग काउंटिंग, नंबरिंग काउंटिंग और चाहे अल्फ़ाबेट काउंटिंग है, ये आपको स्कीमेटिक से ही पता चलेगा कि ये नंबरिंग काउंटिंग है या अल्फ़ाबेट काउंटिंग है। तो सबसे पहले इसकी देखिए एक नंबर वाली बॉल है ये, और ये देखिए दो नंबर वाली बॉल है, और ये तीन नंबर वाली बॉल है, और ये चार नंबर वाली बॉल है, ये पाँच नंबर वाली बॉल है। और जब यहाँ पर मान लीजिए इससे ज़्यादा लंबा रहेगा तो ज़्यादा लंबा तक खींचेंगे आप, और जहाँ तक रहेगा वहीं तक गिनती स्टॉप कर देंगे। ये देखिए फाइव यहाँ आया, फाइव तक स्टॉप कर दिए। और फिर यहाँ देखिए छः नंबर, ये सात नंबर, ये आठ नंबर, ये नौ नंबर और ये दस नंबर की काउंटिंग कंप्लीट हो गई है। और फिर देखिए यहाँ से काउंटिंग करना है वैसे ही ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह नंबर तक की ये काउंटिंग हो गई कंप्लीट। और वैसा ही देखिए सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, बीस हो गई है। फिर वैसा ही देखिए इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, तो ये कितने बॉल की ऐसी हो गई टोटल पच्चीस बॉल की।
अगर या इसको आप स्कीमेटिक में देखेंगे, अगर ये नंबरिंग काउंटिंग के हिसाब से रहेगा उस आईसी में तो आपको दिखाएगा, और हम आपको दिखाते हैं स्कीमेटिक में भी कि ये नंबरिंग काउंटिंग के हिसाब से कैसे रहेगा। तो हम नंबरिंग काउंटिंग में हम ये थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ये तो रही, अगर सारी बॉल रहेगी तो आप इत्मीनान से गिन लोगे। कभी कभी नंबरिंग काउंटिंग में क्या रहता है, ये बॉल यहाँ पे भी खाली रहेगा, यहाँ पे भी खाली रहेगा, तो उसको आप किस तरीके से काउंटिंग करेंगे। तो हम वहाँ चलते हैं लेकर के आपको। तो ये देखिए, अगर नंबरिंग काउंटिंग में भी अगर इस इस जगह पर देखिए खाली है, इस जगह पर खाली, अगर खाली मिलेगा, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए हमारी एक नंबर वाली बॉल है, ये दो नंबर वाली बॉल है, ये तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः और ये सात। अगर ये ध्यान रहे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, बॉल नहीं दिया गया है, यहाँ पे देखिए खाली दिया गया है। तो इसको नंबरिंग काउंटिंग अगर रहेगा, अगर आप स्कीमेटिक के हिसाब से देखेंगे, अगर नंबरिंग काउंटिंग रहेगा तो क्या रहेगा, इसमें जोड़ना इसको नहीं है। तो ये देखिए यहाँ पे सात हुआ तो ये अगली वाली बॉल क्या हो जाएगी, आठ, और इसको यहाँ पे जोड़ना नहीं, अगर जोड़ेंगे तो आपका बॉल क्या होगा, गड़बड़ा जाएगा जोड़ में। तो आप देखिए डायरेक्ट यहाँ जोड़ना है, आठ नंबर वाली बॉल है ये, और ये देखिए कितना नंबर हो गई, नौ नंबर वाली बॉल हो गई। और देखिए यहाँ देखिए दस हो गया, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, फिर देखिए पंद्रह, सोलह, सत्रह, फिर देखिए यहाँ पे अठारह नहीं जोड़ना है क्योंकि यहाँ पे भी खाली है, यहाँ पर बॉल नहीं दिया गया है, लेकिन फिर भी इसको जोड़ना नहीं है। और फिर डायरेक्ट यहाँ जोड़ देंगे सत्रह के बाद यहाँ अठारह, फिर देखिए यहाँ उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, तो ये हमारी कितने बॉल की ऐसी हो गई, ये तेईस बॉल की ऐसी हो गई टोटल। अब हम समझते हैं थोड़ा सा जो हमारी बड़ी ऐसी होती है सीपीयू और एमएमसी, वो जब ज़्यादा लंबा होता है तो उसको कैसे काउंट किया जाता है। तो ये देखिए हमारी जो ये जो मैंने लेटर बताया था, ये आपको I O Q S X Z, ये लेटर क्या होता है, यूज नहीं होता है जब लंबी ऐसी रहती है। तो ये तो मैंने छोटा ऐसी के बारे में उसमें बताया था पहले, लेकिन अब मैं दिखा रहा हूँ आपको एमएमसी की जो काउंटिंग होगी वो कैसे होगी। तो ये देखिए आप इसको आप ध्यान में रखें। तो सबसे पहले देखिए आप अल्फ़ाबेट काउंटिंग में, तो आप देखिए यहाँ पे ए लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए बी लिखा हुआ है, यहाँ सी लिखा हुआ है, यहाँ डी, फिर ई, फिर एफ, फिर जी, H, एस तक यहाँ है, लेकिन देखिए यहाँ आई नहीं है, यहाँ से डायरेक्ट आ गया जे, क्योंकि आई को इसने यूज नहीं किया है। यहाँ आ गया जे, फिर आ गया यहाँ पर के, फिर एल एम एन, फिर देखिए ओ भी यहाँ पर क्या हो रहा, यूज नहीं हो रहा। ये देखिए दूसरी जो वर्ड है इसकी वो भी यूज नहीं हो रहा वो। फिर यहाँ देखिए पी है, फिर देखिए क्यू नहीं लिखा हुआ, फिर डायरेक्ट क्या हो रहा, आर है। तो ये देखिए क्यू भी यहाँ पे लिखा हुआ है और क्यू भी यूज नहीं हुआ है। और क्यू नहीं होने के कारण उसके बाद फिर देखिए इसकी आर यूज हुई है, फिर देखिए यहाँ पे एस भी नहीं यूज हुआ, आर के बाद एस आता है लेकिन एस भी इसकी यूज नहीं की गई है।
और फिर बच गया हमारा एक्स और जेड। तो देखिए एस भी नहीं यूज करने के कारण फिर देखिए यहाँ पे टी है, फिर यू है, फिर वी है, फिर डब्लू है। फिर देखिए यहाँ पे एक्स नहीं यूज किया गया है और वाई किया गया है और जेड भी नहीं यूज किया गया है। तो ये जो पांच ले जो यहाँ पे लेटर दिए गए हैं इसको यूज नहीं किया जाता है अगर लंबी ऐसी रहेगी तो। अगर लंबी ऐसी के क्या बात है, अगर जी एच आई तक भी अगर आ रहा है इसमें तो आई के जगह वहाँ पे क्या होगा, जे लिखाएगा, क्योंकि आई इस इसमें इस आईसी में क्या होता है, लिखा नहीं जाता है। और देखिए हमारी इस साइड से देखोगे तो आप इधर नंबर दिखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। तो ये देखिए इधर चौदह नंबर है और ये देखिए इधर वाई तक लिखा हुआ। अगर इससे भी ज़्यादा बड़ी आईसी होगी तो इस इसको देखिए सिर्फ एक लेटर यहाँ पे क्या होगा, चेंज होगा। तो ये देखिए यहाँ पे डबल ए लिखा हुआ है और यहाँ देखिए ए और बी लिखा हुआ। अगर इसके नीचे होती तो ए सी होता और इसके नीचे होती तो ए डी होता, फिर ए ई होता, फिर ए एफ होता और जितना भी नंबर होते लगातार क्या होता, नीचे बढ़ता जाता। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं इसकी स्कीमेटिक के बारे में। तो ये रही हमारी स्कीमेटिक और स्कीमेटिक में आप देख सकते हैं जो सी थ्री यहाँ पे बॉल है, यहाँ पे क्या हो रही है, इसकी वीबेट इनपुट हो रही है। तो सी थ्री की बॉल आप कैसे पहचानेंगे, आपको तो काउंटिंग मैंने बताया है, तो आप इसको स्कीमेटिक में देखेंगे तो ये देखिए हमारी ये कौन सी ए, मतलब काउंटिंग होगी इसमें, तो ये अल्फ़ाबेट में काउंटिंग होगी, क्योंकि यहाँ पे सी लिख रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, थ्री लिख रहा है, यहाँ पे देखिए ए लिख रहा है, यहाँ पे वन लिख रहा है। तो ये क्या होगी, अल्फ़ाबेट में काउंटिंग होगी, क्योंकि जहाँ पर ये पहला अक्षर अगर ए बी सी डी आ रहा है और उसके बाद अगर काउंटिंग आ रही है एक दो तीन चार किसी भी लेटर का आ रहा है, तो उसके बाद इसकी क्या होगी, अल्फ़ाबेट काउंटिंग में इसको गिना जाएगा। और देखिए हमारी जो दूसरी आईसी है, दूसरी आईसी का जो डायग्राम है, ये देखिए हमारी, देखिए यहाँ पे पच्चीस नंबर बॉल है, ये देखिए ट्वेंटी फाइव खाली लिखा हुआ है, ये देखिए थर्टी लिखा हुआ है, ये देखिए सेवनटीन लिखा हुआ है, ये ट्वेंटी सिक्स लिखा हुआ है, ये नाइनटीन लिखा हुआ है। तो ये जो लिखे हुए हैं यहाँ पे सत्रह, छब्बीस, उन्नीस, सत्ताईस, छत्तीस, तो ये जो लिखे हुए हैं यहाँ पे डायरेक्ट, ये क्या हो रही है, नंबरिंग काउंटिंग हो रही है और ये हमारी हो रही है अल्फ़ाबेट काउंटिंग। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो नहीं समझ में आया, कहीं पे कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप अच्छे टेक्नीशियन बनना चाहते हैं, अच्छे से चिप लेवल का ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो आप मेरे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी कॉल करके सीट बुक करा सकते हैं। चलिए, जय हिंद, जय भारत।